अब इन्होंने सीधा सबके लिए इटेंडरिंग बेस कर दिया है कि जो भी नया लड़का रपूर्टमेंट होगा कोई भी नया आएगा वो कॉंट्रेक्ट पे लगा इटेंडरिंग इसलिए उन्हों निकाला हुए महिलाओं के लिए यह होना चाहिए जब सरकार एक तरफ तो यह कहती है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ तो कहां बेटी बढ़ाओ बेटी बचाओ वाला अभियान दिखते हैं आप यह बताओ जब दिल्ली निवस्टी के अंदर SC, ST, OBC की महिला हैं उन सबसे भी फीस का पैसा लिया गया है आज से पता नहीं कितने साल दस साल हो गया हो गया बरती का लेकिन आज तक तो कोई नया भरती शुरूर नहीं हुआ है और उपर से इसमें यह हो गया कि एटेंडरिंग अब आप समझेए कि अगर एटेंडरिंग का मतलब यह है कि किसी कंपनी को यह ठेका दे दिया जाएगा कि आप वर्कपोर्स हमको प्रवाइड करें तो वहाँ पर कोई आरक्षन नहीं रहे गया आप देख रहे हैं जनित अवाज इसक्त में मौजूद हूँ दिल्ली के दिल्ली विश्विद्याले चीहां यहां पर जो आप करमचारी देख रहे हैं इतनी तैदाद में यह लगातार अपने हख अधिकारों की मांग के लिए बैटे हुए हैं दिल्ली उनिवर्स्टी के जितने भी 84 कॉलिजिस हैं जो उसके करमचारी है यहां पर लगाता दो दिन से इस भरी बारिश में भी यहां पर बैट रहे हैं क्या कुछ इनकी डिमांड है क्या कुछ इनकी समस्या है वो ही जानते हैं यह हमारे साथ सर है सर आपका नाम है प्रित्वी राज चौधरी मैं यूसीमस से हूँ लेवर्टी यूनिन का वाइस फ्रेजेंट सीस्टी एक्सेंट कमिटी मेंबर हमारे साथ में अध्यक्स महोदे सीस्टी दिली नुस्टी और आल कॉलेज के तो आज हमारे 84 कॉलेज टोटल दिली नुस्टी के जो साथी यहां पर भरती करना शुरू कर दिया है ना कोई भी चीज टाइम से नहीं देते ना पर सेंट के रलाउंस है टीए है में सीपी है प्रमोशन है बहुत सी चिल्डर्न एजुकेशन लाउंस है बहुत सी हमारे डॉमांड है यहां कंपन सेंट्री के 15, 20, 30, 30, 40 साल से लगे हो हैं प्रमोशन नहीं है यह सीधे तरीके से मानते ही नहीं है हमें धरना देने की नौपत आती क्यों है मुझे समझ नहीं आ रहा है गौवर्मेंट कॉलेज है गौवर्मेंट इनुश्टी है इसी तरह से अन्याय करते हैं अंग्रेजियों से बढ़कर हैं यह पिलकुल मैंने अं स करके सरकार से बात करते अपनी मर्जी से फर्मान जारी करते तुर्की फर्मान यहयों की नहीं को कि speakस उपनी इसे कיל नहीं मैडम बिलकुल भी नहीं मीटिंग की जाती है कुछ नहीं पूछा जाता है अब आठ और उनौजून को दरने बेटे थे हम उस दिन भी हमारा पीछे काफी डिमांट थी हर मीने हर पंदा दिन वाद हमें धरने पे क्यूं बैठा जा रहा है हम भी दिल्लिवस्ट्री में जौप करते हैं हमारा कोई भी संबान नहीं करते हमारी कोई भी डिमांट तो अलग ची तो में देविंदर सर्मा जी डूकू के प्रेजडेंट अपने लेब शुषिन के अध्यक्स नंदक सोर जी और लाइबरेरी के संजेव रेड़ी चारों यूनियन एक होके आज यहां पर विराजमान है आपको पता होगा कितनी गर्मी है अभी बारिस भी हुई गर्मी बारिस हमारे साथियों पे 88 FIR दरजु ही है, 58 FIR बताएए अभी 12 कॉलेज की हमारी शःलरी नी मिली वो दिलिय सरकार के इंडर है कुछ भी नहीं बारा कॉलेज में हमारे साथी जॉब कर रहे हैं आप यह सोचिए कि उनका घर कैसे चल रहा होगा हर बात इनकी गलत है और आज हम जो बैठे हैं इटेंडरिंग के खिलाफ है और हम इटेंडरिंग बिल्कुल पास होने नहीं देंगे हमारा करमचारी बिल्कु आप लोगों को रखा गया था तो क्या बताया गया था कि आप कॉंट्रेक्चुल है या रहेंगे गवर्मेंट के तहत हैं हमें कुछ नहीं बताया गया हमारे जो यहां पर हैं वो तो सब रेगुलर है लेकिन अभी जो इन्होंने इटेंडरिंग निकाला है चार-पान दिन जो सीटी गुरूप का निकालेंगे यह बहुत गलत बात है तो यहां तो सब रेगुलर है लेकिन आने वारे हैं जैसे हजार पोस्ट निकल रही है अब हमारे साथी पढ़के आ रहे हैं दिल्यों कहीं कहीं से पढ़ रहे हैं वह कॉंट्रेक्ट पे नोक्री कैसे करेगा हमारे कुछ सीटी के साथ ही थे उनको किया गया लेकिन राजवीर भाई के नितत्र में हुआ है राजवीर भाई सीटी सुसिन के प्रेजिडेंट है पूरे इमांदारी से लगे हुए हैं अब इन्होंने सीधा सब के लिए इट एंडरिंग पेस कर दिया है कि जो भी नया ल कि इसके अंदर आपको क्या समस्या आ रही है पहले ही सफाई करम करम चारियों का आउट सोर्स कर दिया घए ठीक है उनके जो दुरुदुसाय हमें पता है अला खराब उनके तनका टाइम पर नहीं मिलती कभी मन करता तो अटा देते हैं उनको दूसरे लगा लेते 20-25 पिश आज सपाई करम चारे में गिरी थी अब इन पर शुरुबात हो गी है जो हमारे जो एंटेंडन वगरा जो इनको आउट सोर्स करने की तहरी चल रही है लेकिन जो कंपनी में आ जाएंगे तो आलात करा हो जाएंगे तो इसके लिए आज हां आज रजिश्टार साब से मिले ह लगवग हमारी तेड़ गंटा मीटिंग चली है तो उन्होंने आसवासन दिया है कि ठीक है इस पर विचार करेंगे और एक एंटीए से वकेंसिया निकाली थी तो उसको जो है वो लगवग 15 मेहने हो गया है उसको तो वह बरतिया नहीं कर रहे है तो उसके लिए परियास कर कर चुका हूं सफाई करम जारी का आउट्सोर्स कर दिया गया है ठीक है उनकी बहुत जाता खराब है और इसी तरीके से बढ़ता चलाएं सेक्शन और पिसर जाएगा तो हालाँ वैसे होने जिसर्फाई करमचारी क्यों रखें कि नीती बनाई जारी है तो इस तरीके दारी तो चाहिए लेकिन पोस्ट के लिए भर चुके हैं लोग तो उसको कराएं ना उसको पर्मनेंट कराएं पर्मनेंट हो जाएगी और यह प्राइवेट कंपनी में खूंचुप सेंगे इनका तो ठेकेदार मारेगा इनको ठेकेदारी पर्था लाई जाएगा प्रियास अब हो तो निकाली जारी हिंदू राष्ट्य बन चुका है आजादी का अमरित महुत सब जो बनाया जा रहा है और उसके तहत यहां पर अभी आप लोगी इसकी पर पर यह पॉलिसी बना रखी है लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए हम उसका विरोध करते हैं और धरना चल रहा है हमार से तो इसको आगे लिए जाएंगे अभी तो आश्वासन देदी है और अच्छारी स्पॉंसरा मानने के लिए त्यार है लेकिन देखते हैं आश्वासन तो मिलते रहते हैं लेकिन जब उस पर अमल करेंगे तब ही ना तो यह चीज है हमारी है किस तरीके की इनकी स्थिती है करमचारियों को ही यहां पर खतम किया जा रहा है अभी महिलाई भी है हमारे साथ तो उनसे बात करते हैं मैं क्या नाम है आप सरीता कशाप रामजस कॉलिज दिल्ली निवर्स्टी क्या कुछ समस्या आ रही है आप लोग करमचारी हमेशा देखते हम रोडों पर आ जाते हैं हमेशा आप लोगों के साथ ही इस तरीके के अन्याय और ऐसी नीती इलादी जाती है कि आप लोगों को रोडों पर आ जाना पड़ता है महिलाओं के लिए यह होना चाहिए जब सरकार एक तरफ तो यह कहती है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ तो कहां बेटी बचाओ बचाओ वाला अभियान दिखते हैं आप यह बताओ जब दिल्ली निवस्टी के अंदर S.C.S.T. इतनी OBC की महिला है उन सबसे भी फीस का पैसा लिया गया है पीस का पैसा लिया जा रहा है एटी एस में जो एक्जाम हुआ है उसमें भी तो आप यह सोचो कहां बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की बात हो रही है मैं रामजा स्कॉली से सरीता कशब मैं आपने जो हमारी एथोर्टी है उनको यह कहना चाहूंगी सब्सक्राइब की तरह से कि हमारी जल्दी से जल्दी पर्मोशन की जाए हम 22 साल से लगातार वहां पर काम कर रहे हैं लेकिन कोई पर्मोशन नहीं है पहले दस साल टेंपरेरी पर्मानेट उसके बाद पर्मानेट होने के बाद हमारे को मसीपी जो सो रुपे जिसमें पांस साल लगा दी है मसीपी देने में तो आप यह सोचिए हमारे बहुत सारे करमचारी ऐसे भी है जो लोग जिन से लिक टेस्स लिया गया और लीका टैस्ट बिलकुल उस पे लेवल पे लिया गया और उनको कोट भेजा गया यह हमारी जो एथोर्टी है कॉलीज लेवल की वो को ज को हम यही कहना चाहते हैं कि करमचारियों के साथ अन्याय मत कीजिए क्योंकि फिर एक टाइम ऐसा आएगा वो सड़क पे उतरेंगे और सड़क पे उतरने के बाद क्या होगा यह तो आपको पता है यह 56 जो है आप बता जो अधिनियम बनाया गया है जो कानून है 56 के तहत क्या आगर आज इन्हों ने कहा है कि एट एंडरिंग को हम रोग देते हैं कुस्टाइम के लिए लेकिन इट एंडरिंग को यह नहीं रोकेंगे अगर नहीं रोकेंगे तो इसके बाद अगला नंबर जो है 56 के तहत क्या होगा जो जितने भी पर्मनेंट की करमचारी हैं उनको भ हिंदु राष्ट्रे बन चुका है तो परेशान की ओ रही है महिलायों के लिए इतनी काम कर रही जाव बेटी बचाव बेटी पड़ाय हैं पेटी बचाव बेटी पड़ायों का जो नियाम है वो कहां लागू उरह हो इंहां जब मैं आपको कह रहे हूं कि हमारा पर्मोषन अपनी नीतियों जिसके तहट उनको लाया गया है नीति के तहट लाया जाए नहीं नहीं लेकिन बेस में तो यह है कि हम महिलाओं के साथ कोई भी अच्छा काम नहीं तो आ गई है हमारी महिला राष्ट्रेपति आ चुकी है और आदिवासी समाफ में हो सकता है भविश्य में क कि दिल के अंदर होना चाहिए लेकिन क्या है क्या उस तिरंगे की जो आत्मा है कि महिलाओं के साथ अन्याय नहीं होना चाहिए वह तो हो रहा है आपी लोग तो लाते हैं सरकार को सत्ता में लाते हैं तो देखिए ऐसा है ना विश्वास तो किसी न किसी के उपर करना पड़ते हैं अगर मैं आपके उपर विश्वास करती तो इसका मतले यह चाहती हूं कि हाँ यह मेरे लिए अच्छा कुछ करेंगी अच्छा कर तो रहे हैं मोधी जी अच्छा कर रहे हैं तो फिर हम क्यूं करने के लिए लोग चलते हैं मेरा नम अमरदीब कच्छप है मैं दिली इनवर्सिटी एसी एस्टी वेलफेर एस्टी का सेक्रेटरी हूं और अभी हम लोग यहां पर धरना करने जैसे कि आपको पता है इटेंडरिंग के उपर और आगर आपको जो भी पूछना चाहते हम से अश्वासन दे दिया गया आप क्या करेंगे धरना खतम कर दिया जाएगा ने ने देखिए अस्वासन में तो धरना कि धरना क्या खतम होग देखिए एसी एस्टी के ताज जो समिधान से प्रदत है उसके उसको तो भरा जाता था अब आज से पता नहीं कितने साल दस साल हो गये होंगे भरती का लेकिन आज तक तो कोई नया भरती शुरूर नहीं हुआ है और उपर से इसमें यह हो गया कि ही टेंडरिंग अब आप पॉस्ट की कंपनी को यह ठेका दे दिया जाएगा कि आप वर्क फोर्स हमको प्रोवाइड करें तो वहां पर कोई आरक्षन नहीं रहे गए अगर आप इसके आडवरटाइजमेंट को भी देखेंगे तो उसमें किलियरली आप देखेंगे कि हमको इतना एम टीयस पोर्स प पोस्ट चाहिए और उसमें कोई भी उसमें नहीं बताया गया है कि जो इतने से आएंगे उसमें इतने स्टी होंगे इतने विसी तो यह एक तरह से पूरे देश से हमारे से एस्ट के ओई और परम करने का साजिस है जिसको अपने लोग नहीं समझ पा रहे हैं वह लोग कहीं नहीं का हिसकर की उन अचीया जो इडिबाटाइजमेंट थे जुबाते हैं उसमें उलज के रहे एंए मंदिर मस्जीद में रह रहे हैं कि चक्कर में पड़ गए हैं और वो लोग कहां किस चीज को खो रहे हैं उनको पदा में चल रहा है मुसलमान टाइट कर अब इसम को पता है कि जब 4th class IMPLI का जब आरेक्षरान खतम करके या उनका पद को भरने से मना करके यहां 5 class IMPLI का भरतीनी होता उसको मना है टोटल वो ठेकेदारी द्वारा ही हो सकता है तो हम देख रहें उनकी हालत क्या है एसी एस्टी ओबीसी के अधिकतर जो बच्चे थे क्योंकि वो कोई फर्स जनरेशन के पढ़ाई किये हुए हैं को सेकेंड जनरेशन के उनके गाइडेंस की कमी के वजह से इनी फोर्थ कलास और थर्ड कलास जो पोस्ट है उसमें हमारे अधिकतर लोग बच्चे उसमें आते अब जब उसको बंदी कर दोगे तो हम कंपीटिशन के लाइक ही नहीं हम गवर्मेंट जोब में तो नहीं आ सकते हैं गवर्मेंट जोब की जरूरत इसलिए होते थी कि उसमें एक तो आप फाइनेंसली सिक्यूर रहते हो है ना और बहुत सारे उसमें फैसलिटी प्रवाइ में फैलेगी और इसको आप समझ में आने लगा लोगों को कि इस तरीके से जो किया जा रहा है तो कहीं न कहीं हमारे 85 परसेंट जो बहुजन लोग हैं उनके साथ यह उठारा घात हो रहा है और उनको जितना जल्दी समझ जाए तो अच्छी बात है सायद हम आपके चैनल के 80 परसेंट वोट देने वाला भी तो आपी लोग हैं वही ना वही लोलीपो में फसा हुआ मंदीर मस्जीद हिंदू मुसलिम कोई इसको टाइट कर रहा है और खुद भी टाइट हो रहे हैं सब टाइट हो रहे हैं लेकिन हम खूस हो रहे हैं कि वो टाइट है यह नहीं पता दुद्र मुंख कर दो यह यह देशी वेघन लोगों के समुदा वीविभी लोगों के भासा में लोगों के लोग़ों के सबजी से मिला जुलागा है को लोगों को मान सकता है कि हिंदू रावित हो सकते हैं थोड़ा लेकिन अब उनको समझ में आने लगा हिंदू राष्ट है तो पेहट नहीं बढ़ेगा हमारे बच्चे आगे बढ़ेंगे और इतना मंदिर मस्जी थोड़ी खोल देंगे कि महां हिंदू राष्ट को सब पंडिती बन जाएंगे और पंडित बनने के लिए भी तो पंडित बनने के लिए आरक्षन है तो इसलिए यह सब कहना बेखुपी है और इसा संभव भी नहीं नहीं बन सकते दो नहीं सकते तो नहीं सेकते हो सबको पता है तो ही तो यह तो यह सब चीजें एक लोगों के कुछ लोगों की एक कुछिस्त मान सिखता है कि हम दूरास्ट बनाएंगे यह करेंग वह करेंगे सबसे पहले अपने बच्चों को भुष्च को देखें और यहां अनेक परकार के अनेक भासा के लोग अनेक धर्मों के लोग रहते हैं सब का समावे से इसलिए दिल्ली उनिवस्टी के 84 कॉलिज के करमचारी है वह यहां रोडो पर बैठे हुए हैं अभी इनकी एक मीटिंग हुई थी वीसी साहब के साथ तो उन्होंने इन्हें आश्वासन दिया है कि हम इस पर जो है मंजूरी देने की जो है अभी करते हैं इस तरीके की मीटिंग हुई है कि आश्वासन दिया वया है कि इस पर हम सोच विचार करेंगे और क्या कुछ उनकी मंचा है यह तो अब वही जानते हैं मगर जिस तरीके से यह करमचारी है अपने हकादिकारों की मांग के लिए लगातार यहां बैठे हुए हैं जो पक्के हो चुके हैं और जो आने वाल रहे हैं और इनका कहना है कि अभी भी यह जारी रहेगा तो इसी के साथ देखते रही जनित आवाद मेरे सयोगी ध्रमेंद्र के साथ में पूजा दिल्ली उनिवस्टी दिल्ली